भारत G20 की मेजबानी कर रहा है और इन दिनों की बात अगर हम करें तो दिल्ली दुल्हन की तरह सजी हुई है। विदेशी मेहमानों के लिए अलग-अलग तरीके के इंतज़ाम किए जा रहे हैं। जिन होटल्स में विदेशी मेहमान रुकने वाले हैं उनके रूम्स कैसे होंगे ये हर कोई जानना चाहता है। तो आज हम पहुंचे हैं होटल ललित में, जहां हम आपको दिखाएंगे कि किस तरीके से यहाँ पर जो रूम्स हैं, क्या उनके अंदर क्या व्यवस्था है, किस तरीके का वो रूम है। तो आप देखें तो यहाँ पर आपको एक रूम नज़र आ रहा होगा और इसके अंदर हम आपको News18 की तस्वीरों के माध्यम से दिखाएंगे कि ये कैसा रूम है, इसकी क्या खासियत है। तो आप यहाँ देखें तो जब हम इस रूम को खोलेंगे, लेगेसी रूम है, ये स्वीट है, तो इस स्वीट में क्या कुछ खासियत है वो मैं आपको दिखाऊंगी। जैसे ही आप इस रूम के अंदर आएंगे तो सबसे पहले आपको यहाँ पर एक सिटिंग एरिया नज़र आएगा और सिटिंग एरिया में भी आप देखें तो यहाँ पर भारतीय परंपरा को दर्शाते हुए ये जो वॉल आर्ट लगाई गई है, जिसके ऊपर आपको त्रिशूल दिखाए, दिख-, दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि भारतीय परंपरा के अनुसार ही सारी चीज़ों को यहाँ पर रखा गया है। G20 की मेज़बानी करने का मौका भारत को मिला है और भारत जो है विविध, अ, तरीके के जो सभ्यताएं हैं उसका देश है, तो यहाँ पर हर तरीके की सभ्यता, हर तरीके की संस्कृति को झलकाने की कोशिश की गई है। और यहाँ आप देखें तो ये जो, अ, लेगेसी स्वीट है, तो आप देखें यहाँ पर ये, अ, लिविंग एरिया है। अ, आप देख सकते हैं कि जो भी, अ, फॉरेन डेलीगेशंस आएंगे वो आराम से यहाँ पर बैठकर, अ, बात कर सकते हैं, बैठ सकते हैं, रेस्ट कर सकते हैं। और दूसरी तरफ अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर आप देखें तो ये पूरा एक, अ, डाइनिंग एरिया है जहाँ पर आप बैठ के खाना खा पाएंगे। और यहाँ देखिए पूरा तैयार हो चुका है, सिर्फ मेहमानों के आने का इंतजार है। इसका डेकोर भी आप देखें तो क्रिस्टल लाइट्स के साथ यहाँ पर पूरा डेकोर है। साथ ही आप दूसरी तरफ नज़र डालेंगे तो यहाँ पर ये पैंट्री एरिया है, इस पैंट्री एरिया को भी देख सकते हैं। तो ये यहाँ पर देखिए ये पूरा पैंट्री एरिया है, क्योंकि ये पूरा जो लेगेसी स्वीट है इसमें, अ, बहुत सारी सुविधाएं हैं। और इसके बाद सबसे बड़ी चीज़ है यहाँ का मास्टर बेडरूम, क्योंकि हर कोई जानना चाहता है कि जो हमारे फॉरेन डेलीगेशंस आने वाले हैं वो कहाँ रुकेंगे, किस तरीके की व्यवस्थाएं होंगी, कैसे वो रूम्स होंगे, हर किसी को ये जानने की बहुत ज़्यादा क्यूरियोसिटी है। तो वही हम आपको News18 के जरिए से दिखा रहे हैं कि जो हमारे विदेशी मेहमान यहाँ पर पहुँचने वाले हैं उनके लिए किस तरीके से, अ, यहाँ चीज़ें की गई हैं। तो आपने लिविंग एरिया देखा, डाइनिंग एरिया देखा, सिटिंग एरिया देखा और अब हम आगे की तरफ बढ़ते हैं। तो ये जो रूम आपको दिखाई दे रहा है ये मास्टर बेडरूम है और इस मास्टर बेडरूम में आप देखें तो यहाँ पर, अ, देख सकते हैं कि सारी जो, अ, रेस्ट करने के लिए जो सुविधाएं होनी चाहिए वो यहाँ पर है। एक बड़ा सा जो, अ, बेड है, तो क्योंकि मास्टर बेडरूम है यहाँ पर। और सबसे बड़ी चीज़ ये है कि भारत G20 की मेज़बानी कर रहा है और यहाँ पर भी सारी चीज़ों में G20 का लोगो लगाया गया है ताकि, अ, सबको पता रहे, क्योंकि G20 शिखर सम्मेलन का मौका भारत को मिला है। तो यहाँ पर देखें तो G20 हर चीज़ पर आपको दिखाई दे रहा होगा। और यहाँ पर एक जो मास्टर बेडरूम है, मास्टर बेडरूम में ठीक सामने टेलीविज़न लगा है, क्योंकि देश की गतिविधियां जानना भी बेहद ज़्यादा ज़रूरी है। तो उसके लिए आप देखिए यहाँ टीवी है, साथ में आप, अ, उधर सिटिंग एरिया में आप देख सकते हैं। और यहाँ पर आप जो, अ, पोस्टर्स है, यानी कि जो यहाँ पर पेंटिंग्स हैं वो भी हमारी भारतीय संस्कृति को झलकाती हुई हैं। यहाँ आप देखें तो यहाँ पर आपको गणपति की एक प्रतिमा दिखाई दे रही होगी और गणपति की प्रतिमा के साथ साथ ग्रीनरी का खास ख्याल रखा गया है जो मन को और आंखों को दोनों को ही सुकून देने वाला है। और यहाँ पर आप देखें तो क्योंकि फॉरेन डेलीगेशंस आ रहे हैं और भारत में भी जिस तरीके से अब प्लास्टिक बैन करने की जो प्रथा चल पड़ी है, तो साथ ही साथ यहाँ पर कांच की बॉटल्स रखी गई हैं। साथ में ही कांच की बॉटल्स के ठीक नीचे भी कॉस्टर जो है, कॉस्टर पर भी G20 का कॉस्टर है यहाँ पर। तो ये सारी चीज़ें खास ख्याल रखा गया है विदेशी मेहमानों के उसके लिए। और दूसरी तरफ आप देखें तो एक बड़े से ग्लास विंडो है जहां से आप पूरी दिल्ली का नज़ारा देख सकते हैं और बेहद सुंदर नज़ारा यहाँ से देखने के लिए मिल रहा है कि देश की राजधानी दिल्ली है और जो भी कोई यहाँ पर आता है वो पूरी दिल्ली को देखना चाहता है। तो इस मास्टर बेडरूम की खासियत यही है कि काफ़ी बड़े एरिया में ये मास्टर बेडरूम बनाया गया है। कला संस्कृति से पूरा सजा हुआ ये कमरा है। यहाँ पर अलग-अलग पेंटिंग्स हैं जो हमारी भारतीय संस्कृति को, विविधता को झलका रही हैं। और साथ में ही आप देखें तो यहाँ से आप पूरी दिल्ली का नज़ारा आप देख सकते हैं कि कितनी सुंदर ये दिल्ली है जहाँ पर ये शिखर सम्मेलन होने वाला है। तो ये मास्टर बेडरूम है और ये लेगेसी रूम है, लेगेसी स्वीट है, जहाँ पर हमारे फॉरेन डेलीगेशंस, क्योंकि बहुत सारे जगहों के जो प्रेसिडेंट हैं, राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, वो लोग यहाँ पर पहुँचने वाले हैं। तो अब तैयारियाँ पूरी हो चुकी हैं क्योंकि विविधता वाला देश है और हमारे यहाँ का कल्चर है कि अतिथि को हम देवता की तरह मानते हैं, देवता की तरह पूजते हैं, अतिथि देवो भवा। तो अतिथि के स्वागत के लिए यहाँ पर तैयारियाँ पूरी हैं। सिर्फ अब इंतज़ार है अतिथियों के आने का, जब वो यहाँ पर पहुँचेंगे और ये सुख सुविधाएं देखेंगे कि भारत किस तरीके से आगे बढ़ रहा है। ये तमाम चीज़ें यहाँ पर झलकाने की कोशिश की गई है। तो इंतज़ार है G20 के फॉरेन डेलीगेशंस का जो यहाँ पर 8 तारीख को पहुँचेंगे। उनके स्वागत के लिए पूरी तैयारियां कर ली गई है, सिर्फ अब उनके welcome का इंतज़ार है। दिल्ली से रचना की रिपोर्ट।